दोस्तों, मैं CHETNA KALRA अपने यूट्यूब चैनल चेतना डिवाइन से। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए। तो आज हम टैरो सीखो इस सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए 11 नंबर कार्ड जस्टिस के कार्ड पर पहुँच गए हैं। तो जस्टिस का कार्ड जो बैलेंस को शो करता है, लॉ ऑफ कर्मा को शो करता है, मतलब यह कार्मिक, कार्मिक कार्ड होता है। जैसे न्यूमरोलॉजी में आप जानते हैं कार्मिक नंबर्स होते हैं, वैसे टैरो कार्ड्स में कार्मिक कार्ड्स होते हैं। जैसे अभी मैं आपको कार्मिक कार्ड एक साथ बता देती हूँ कि कौन से कौन से होते हैं। 11 नंबर, 13 नंबर, 16 नंबर, 20 नंबर। 11 नंबर मतलब जस्टिस, 13 नंबर मतलब डेथ, 16 नंबर टावर और 20 नंबर जजमेंट। ये चारों कार्ड कार्मिक नंबर होते हैं, कार्मिक कार्ड्स होते हैं। कार्मिक कार्ड्स का मतलब है आपने जैसे कर्म किए हैं वैसा फल मिलेगा। तो यदि ये कार्ड आए, इसमें आपको इमोशनल होके कोई डिसीजन नहीं लेना, ना ही ईगो पर लेना है कि उसने मुझे ऐसा बोला तो मैं तो ऐसा करके ही रहूँगा या उसका बदला लेके ही रहूँगा। तो ये कार्ड आने पे आपको इन बातों का विशेष ध्यान देना है। यह कार्ड आए तो अगर आपकी लीगल सिचुएशन कोई चल रही है, आपका कोई केस चल रहा है, तो वो आपके कर्मास पे ही डिपेंड करेगा कि आप कितने न्याय प्रिय रहे हैं, आपने क्या किया है, आपने अच्छे कर्म किए या बुरे किए, आपने कहीं किसी के साथ कोई गलत काम तो नहीं करा, और आप इच्छा कर रहे हैं कि मैंने तो गलत किया लेकिन सब कुछ मेरी फेवर में हो, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता। यह कार्ड आए तो बैलेंस बना के चलने की ज़रूरत है। जो भी ये न्यायाधीश, जज, शनिदेव, वक्त, इस सबको शो करता है। और आप जैसे ये तराजू देख रहे हैं और स्वॉर्ड देख रहे हैं, मतलब आपके कर्मास को तोल के डिसीजन होगा। ये क्राउन हाई अथॉरिटीज़ को शो करता है। लाल रंग गुस्से को, एंगर को, औहदे को, पोस्ट को शो करता है, अथॉरिटीज़ को शो करता है। तो यदि अगर आपने अच्छे कार्य किए हैं तो आपको सराखों पे बिठाया जाएगा, क्राउन पहनाया जाएगा। यदि आपने बुरे कार्य किए हैं तो उसके फल आपको अवश्य ही भुगतने पड़ेंगे। तो यदि ये कार्ड आए, उसको कम करने के लिए, इसके इफ़ेक्ट्स को कम करने के लिए हमें शनि के रेमेडीज़ करनी चाहिए। जैसे कि आप पीपल पे दिया जला सकते हैं और काले माँ की दाल दान कर सकते हैं, मंदिर में सेवा कीजिए, कोशिश कीजिए आगे से कुछ ऐसा ना हो जिससे कि हमारे कर्मस खराब हों और हमें ऐसी बुरी हुई सिचुएशंस का सामना करना पड़े। यदि पार्टनरशिप के लिए ये कार्ड आ जाए तो पार्टनरशिप के लिए कार्ड अच्छा नहीं है, आपको पार्टनरशिप नहीं करनी चाहिए। और अगर शादी के लिए भी कार्ड आ जाए, अगर शादी के वक्त ये कार्ड आ जाए तो आपको सोच समझ के ना इमोशनल होना है, ना गुस्से में आना है, आपको राइट डिसीज़न उसकी तह तक, डेप्थ तक जाकर उसका डिसीज़न लेना चाहिए। तो दोस्तों, यह था जस्टिस का कार्ड। ऐसे ही इस सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आपके सामने और कार्ड्स को लेकर आऊँगी। तो थैंक यू सो मच. बस छोटी सी request, please like, share and subscribe my channel. Thank you.